जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका हम अपने YouTube channel GS study pro में। दोस्तों, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा इस वक्त एक अति आवश्यक सूचना जारी किया गया है, जिसमें संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2016 यानी CGT एग्जामिनेशन जो दोस्तों 2016 था, उसके संबंध में shortlisted किया गया है कि प्रमाण पत्रों की जांच होगा, उसका सत्यापन का कार्यक्रम दिया गया है। दोस्तों, बता देना चाहता हूं कि 2 अगस्त को जो नियोजन नीति का सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया था, उसी के बाद JSSC ने आज यह जो है CGT 2016 का प्रमाण पत्रों की जांच का कार्यक्रम को जारी किया है और इसमें सिर्फ और सिर्फ हिस्ट्री और सिविक्स के फैकल्टी के कैंडिडेट के लिए किया है, ठीक है। बाकी के लिए भी उन्होंने बताया है कि जल्द ही प्रकाशित किया जाएगा। तो चलिए जल्दी से हम लोग देखते हैं इस इम्पॉर्टेंट नोटिस में क्या-क्या बातों को रखा गया है, ठीक है। तो देख लीजिए, दिनांक 2 अगस्त 2022 को माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सिविल अपील संख्या चालीस अड़तीस ओब्लिक दो हज़ार बाईस सत्यजीत कुमार एवं अन्य बनाम झारखंड राज्य मामले में पारित न्यायादेश के अनुपालन के क्रम में संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2016 में गठित राज्य स्तरीय मेगा सूची के आधार पर यहाँ पे रोल नंबर दिया हुआ है, उनका प्रमाण पत्रों के जांच के लिए आयोग के कार्यालय, ठीक है, जहाँ कालीनगर चाय बागान नामकुम रांची में 11 अक्टूबर 2022 से 14 अक्टूबर 2022 तक शेड्यूल जारी किया गया है और उसी के अनुसार दो पालियों में उसके प्रमाण पत्रों का सत्यापन होगा। तो देख लीजिए दोस्तों कैसा कैसा शेड्यूल इसमें जारी किया गया है। इसमें सबसे पहले देख लीजिए हिस्ट्री और सिविक्स के लिए है सिर्फ यह, और यह है आपका 11/10/2022 को, जिसमें फर्स्ट सीटिंग में आपका देख लीजिए साढ़े ग्यारह बजे से लेके एक बजे तक, सुबह के साढ़े ग्यारह बजे से दोपहर एक बजे तक फर्स्ट सीटिंग का शेड्यूल है। और सेकंड सीटिंग का शेड्यूल दोस्तों ढाई बजे से साढ़े <coughs> सॉरी पाँच बजे तक का शेड्यूल है। इसमें कुल लगभग चार सौ चौरानवे यानी पाँच सौ के आसपास कैंडिडेट का इसमें रोल नंबर जारी किया गया है। तो एक बार फिर से आप अपना 2016 का वो अपना एडमिट कार्ड निकाल लें, ठीक है, और अपना रोल नंबर को मैच कर लें और इसमें से देख लें कि इसमें आपका रोल नंबर है या नहीं। ये ये सारा रोल नंबर है, आप इसको JSSC के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं या तो फिर हमारे Telegram group से भी जुड़ के वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। प्रथम पाली साढ़े ग्यारह बजे से लेके एक बजे के बीच में होगा और द्वितीय पाली जो होगा वो ढाई बजे से होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया। और इसके बावजूद अगर किसी कैंडिडेट अगर कोई कारणवश से अनुपस्थित रहते हैं इस ग्यारह तारीख से चौदह तारीख के बीच में, तो उनके लिए बीस अक्टूबर को भी ग्यारह बजे से लेके एक बजे तक का समय दिया जाएगा। और इसके बाद भी अगर आप उपस्थित नहीं हो पाते हैं तो <clears throat> अपनी अभ्यर्थिता को आप स्वतः रद्द समझ सकते हैं, माने अपनी कैंडिडेचर को आप कैंसिल समझ सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद बताया गया दोस्तों कि आप जो है प्रमाण पत्रों की जांच प्रपत्र का प्रिंट आउट निकाल लेंगे और क्रम संख्या एक से लेकर चौदह तक भरकर ऑनलाइन आवेदन में की गई प्रविष्टियों से संबंधित प्रमाण पत्रों की मूल प्रति, एक एक स्वहस्ताक्षर छाया प्रति तथा हाल में खींचा गया पासपोर्ट साइज के आकार का रंगीन फोटो लेकर जाएं, ठीक है। और जो अभ्यर्थी प्रमाण पत्रों की जांच में उपस्थित नहीं होंगे या तो फिर वांछित प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं करने सकेंगे, उन्हें अलग से और समय नहीं दिया जाएगा और उनकी उम्मीदवारी जो है दोस्तों वो रद्द करने पर आयोग जो है वो निर्णय ले सकता है, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंटेशन लेके जाना है। तो सबसे पहले आपको अपना मैट्रिक उत्तीर्णता प्रमाण पत्र मूल प्रति में लेके जाना है और पद की अपेक्षा के अनुरूप आपको स्नातक या बीएड परीक्षा उत्तीर्णता से संबंधित प्रमाण पत्र की मूल प्रति लेकर के जाना है। सिविक्स के लिए सिविक्स वालों के लिए, हिस्ट्री के लिए अपना हिस्ट्री अपने पद के अनुरूप। उसके बाद अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी का दावा करते हैं, जैसे कि S C S T O B C हैं, या तो फिर आप झारखंड का स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र है, तो उसके अनुसार आप यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसको पढ़ लेंगे, ठीक है। और इसी के अनुसार आपका अपना सर्टिफिकेट सब सभी लेकर जाएंगे, ठीक है। तो मैं इसको, इसको स्किप करता हूं और आगे बढ़ता हूं। देख लीजिए, इसमें नोट करके बोल्ड किया हुआ है कि अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन में आरक्षण की कोटि का जो दावा किया गया है उसका प्रमाण पत्र या उस कोटि से भिन्न का प्रमाण पत्र तथा उपर्युक्त विहित प्रपत्र से भिन्न प्रमाण पत्र प्रस्तुत जो आप अगर करेंगे तो वो आपको स्वीकार्य नहीं होंगे, एक्सेप्टेबल नहीं होंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप जो फॉर्मेट यहाँ पे है और उस डेट में जो निर्धारित था वही सब प्रमाण पत्र लेकर जाएंगे, ठीक है। ये सब बात तो अंडरस्टूड है। बाकी यहाँ पे देख लीजिए कोविड का इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है अभी, ठीक है। ये लगभग अब सभी जान गए हैं कोविड इंस्ट्रक्शन को। पांचवा पॉइंट है कि अभ्यर्थी कृपया ध्यान दें कि प्रमाण पत्रों की जांच के लिए आमंत्रित किया जाना उम्मीदवार का अंतिम चयन नहीं है, ठीक है। और आयोग क्या कर सकता है कि आवश्यकता अनुसार और रिक्ति के परिप्रेक्ष्य में इस सूची में अंकित अनुक्रमांक से भिन्न अन्य अभ्यर्थियों को भी प्रमाण पत्रों की प्रारंभिक जांच हेतु आमंत्रित कर सकता है, ठीक है। यानी कि ये जो सूची है दोस्तों, इस सूची से अलग भी कुछ कैंडिडेट को वो जांच कर सकता है, बुला सकता है प्रमाण पत्रों की जांच के लिए फर्स्ट स्टेज में, ठीक है। लेकिन ये कब होगा? जब आयोग अपना समझेगा और रिक्ति के अनुसार, ठीक है। और दूसरी बात यहाँ इंपॉर्टेंट यह है कि अन्य विषयों के shortlisted अभ्यर्थियों की सूची और प्रमाण पत्रों का सत्यापन का कार्यक्रम भी शीघ्र प्रकाशित किया जाएगा। तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। बाकी फैकल्टियों के लिए यह सिर्फ सिविक्स और हिस्ट्री का ही क्यों निकला है, ठीक है। बाकी को भी, बाकी कैंडिडेट का यानी बाकी फैकल्टी का भी निकलेगा, ठीक है। और इसीलिए कहा गया है कि अभ्यर्थी से अनुरोध है कि नियमित अंतराल पर वे आयोग के वेबसाइट को अवश्य देखते रहें, JSSC का ऑफिशियल साइट को अवश्य देखते रहें। साथ ही साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज्वाइन करके घंटी को प्रेस कर ले ताकि जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको मोबाइल पे मिल जाएगा और उसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा और इसी प्रकार से आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन भी मिलेगा JSSC से रिलेटेड। इस चैनल में यही सब वीडियो अपलोड किया जाता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस वीडियो में मैंने यही बताया कि CGT 2016 के एग्जामिनेशन के लिए जो shortlisted किया गया है उसमें किन किन कैंडिडेटों को जाना होगा। हिस्ट्री और सिविक्स वालों का भी फिलहाल टाइमिंग दिया हुआ है। मिलते हैं फिर से इसी प्रकार से एक और नए JSSC के अपडेट के साथ। फिर से आपको जय हिंद।